इस वीडियो में हम वैज्ञानिक संकेतन, यानी कि साइंटिफिक नोटेशन के बारे में समझेंगे। वैज्ञानिक संकेतन बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। यहाँ हम वैज्ञानिक संकेतन, यानी कि साइंटिफिक नोटेशन के कई उदाहरण करके देखेंगे। वैज्ञानिक संकेतन का जितना अभ्यास करेंगे, उतना ही लाभदायक होगा। वैज्ञानिक संकेतन, यानी कि साइंटिफिक नोटेशन द्वारा बड़ी से बड़ी संख्याओं को भी आसानी से लिखा जा सकता है, आसानी से पढ़ा जा सकता है और आसानी से समझा जा सकता है। तो हम एक संख्या लिख लेते हैं। हम लिखते हैं तीन दशमलव एक शून्य दो गुणा दस की घात दो। ये वैज्ञानिक संकेतन यानी कि साइंटिफिक नोटेशन में लिखी हुई है। यहाँ दस की घात दो है। हमको इसका संख्यात्मक मान यानी कि न्यूमेरिकल वैल्यू पता करना है। संख्यात्मक मान पता करने के दो तरीके हैं। एक लंबा तरीका है, एक छोटा तरीका है। हम पहले इसको लंबे तरीके से हल करते हैं। इसको हम लिख सकते हैं तीन दशमलव एक शून्य दो गुणा सौ, और अगर आप इसको सौ से गुणा करते हैं तो ये होता है तीन, एक, शून्य, दो और दो शून्य और आएँगे, और फिर तीन स्थान पीछे दशमलव है। यहाँ भी हम तीन स्थान पीछे दशमलव लगा देते हैं और ये सही उत्तर है। ये बराबर है तीन एक शून्य दशमलव दो, यानी कि तीन सौ दस दशमलव दो। अब इसको छोटे तरीके से हल करते हैं। ध्यान से देखिए, यहाँ पर दशमलव तीन के आगे है और अगर मैं इसकी गुणा दस की घात दो से कर रहा हूँ तो इसका मतलब है कि हम दशमलव को दो स्थान दाईं ओर बढ़ा रहे हैं। तो तीन दशमलव एक शून्य दो गुणा दस की घात दो हो जाएगा तीन एक शून्य दशमलव दो। याद रखिए कि हम दशमलव को दो स्थान बढ़ा रहे हैं क्योंकि दस की घात दो है, इसलिए ये होगा तीन एक शून्य दशमलव दो। इसको हमने बड़ी जल्दी हल कर लिया है। जब कभी भी आप इसको दस से गुणा करते हैं तो दशमलव को एक स्थान दाईं ओर बढ़ा देते हैं। आइए अब एक और प्रश्न करते हैं। हम एक संख्या ले लेते हैं सात दशमलव चार गुणा दस की घात चार। हम इसको छोटे तरीके से हल करते हैं। हम दशमलव को चार स्थान दाईं ओर बढ़ा देते हैं। सात दशमलव चार गुणा दस की घात एक होगा चौहत्तर और सात दशमलव चार गुणा दस की घात दो होगा सात सौ चालीस। हमको यहाँ पर शून्य लिखना होगा क्योंकि हमको दशमलव आगे बढ़ाना है, और दस की घात तीन होगा सात हजार चार सौ और फिर दस की घात चार होगा चौहत्तर हजार।
ध्यान दीजिए, मैंने दशमलव को एक, दो, तीन, चार चार स्थान दाईं ओर बढ़ाया है, इसलिए यह हो जाता है चौहत्तर हजार। जब यहां चौहत्तर था तो मैंने इसको एक स्थान दाईं ओर बढ़ाया था और यहां पर शून्य लिख दिया था, यानी कि मैंने इसको दस से गुणा कर दिया था। आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं कि पहले अंक और दशमलव के बीच चार स्थान होने चाहिए। यहां पर केवल एक ही स्थान है, हमको चार स्थान चाहिए, इसलिए एक, दो, तीन, चार, चार स्थान। आइए अब कुछ प्रश्न करते हैं। आप जितने अधिक प्रश्नों को हल करेंगे आपके लिए उतना ही लाभदायक होगा। हम एक संख्या लेते हैं एक दशमलव सात पांच गुणा दस की घात ऋणात्मक तीन। यह वैज्ञानिक संकेतन यानी कि साइंटिफिक नोटेशन में है। हमको इसका संख्यात्मक मान पता करना है। जब कभी आप किसी संख्या की गुणा दस की किसी भी ऋणात्मक घात से करते हैं तब हम दशमलव को बाईं ओर बढ़ाते हैं। ये एक दशमलव सात पांच है। अगर आप इसकी गुणा दस की घात ऋणात्मक एक से करते हैं तो दशमलव एक स्थान बाईं ओर बढ़ेगा। अगर आप दस की घात ऋणात्मक दो से करते हैं तो दशमलव दो स्थान बाईं ओर बढ़ेगा और यहां पर शून्य लिखना पड़ेगा। और अगर दस की घात ऋणात्मक तीन से गुणा करते हैं तो दशमलव तीन स्थान बाईं ओर बढ़ेगा और यहां पर एक और शून्य लिखना होगा। तो दशमलव को एक, दो, तीन स्थान बाईं ओर बढ़ाते हैं और हमारा उत्तर होता है शून्य दशमलव शून्य शून्य एक सात पांच और ये एक दशमलव सात पांच गुणा दस की घात ऋणात्मक तीन के बराबर है। हम उत्तर की जांच भी कर सकते हैं। देखिए यहां पर एक लिखा है। अगर इस एक को मिलाकर दशमलव के दाईं ओर लिखें शून्य की संख्या दस की ऋणात्मक घात के बराबर है तो हमारा उत्तर सही होगा। यहां पर दशमलव के दाईं ओर एक, दो, तीन संख्याएं हैं और ये दस की ऋणात्मक घात के बराबर है। वास्तव में हम एक हजारवां भाग निकाल रहे हैं। ये एक हजारवां भाग ही है। आइए अब एक और प्रश्न हल करते हैं। अब हम थोड़ा सा अलग करते हैं। हम एक संख्यात्मक मान लेते हैं और उसको वैज्ञानिक संकेतन यानी कि साइंटिफिक नोटेशन में लिखेंगे। माना हमारी संख्या है एक लाख बीस हजार। ये एक संख्यात्मक मान है और हमको इसे वैज्ञानिक संकेतन के रूप में लिखना है। हम इसको कैसे लिखेंगे? हम सबसे पहला अंक लेते हैं एक दशमलव दो गुणा दस की घात कितनी होगी। हम गिनेंगे कि पहले अंक के बाद कितने अंक हैं।
एक, दो, तीन, चार, पाँच। इसलिए एक दशमलव दो गुणा दस की घात पाँच। दस की घात पाँच होता है एक लाख। इसलिए एक दशमलव दो गुणा एक और पाँच शून्य, ये दस की घात पाँच के बराबर है। तो एक दशमलव दो गुणा एक लाख बराबर बारह लाख। ये एक और एक बटा पाँच गुणा एक लाख, तो ये हुआ एक सौ बीस। आइए अब एक और प्रश्न करते हैं। हमारे पास एक संख्यात्मक मान है सत्रह लाख पैंसठ हजार दो सौ चौवालीस। हमें इसको वैज्ञानिक संकेतन यानी कि साइंटिफिक नोटेशन के रूप में लिखना है। इसलिए मैं सबसे पहला अंक लिख लेता हूं, यानी कि एक, और अब दशमलव लगा देता हूं। और अब सारे अंक दशमलव के बाएं आएंगे, सात, छह, पांच, दो, चार, चार। और अब हम गिनते हैं कि पहले अंक और दशमलव के बीच कितने अंक हैं। ये दशमलव है, तो पहले अंक और दशमलव के बीच कुल अंक हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। यहां छह अंक हैं, यानी कि गुणा दस की घात छह, और दस की घात छह होता है दस लाख। तो ये एक दशमलव सात छह पाँच दो चार चार गुणा दस लाख है। और अगर आप अनुमान लगाएं तो एक दशमलव सात गुणा दस लाख सत्रह लाख के बराबर होता है। तो ये उत्तर सही है। हम बारह को वैज्ञानिक संकेतन यानी कि साइंटिफिक नोटेशन के रूप में कैसे लिखेंगे? ध्यान से देखिए, ये होगा एक दशमलव दो गुणा, और यहां पर दशमलव और पहले अंक के बीच में केवल एक अंक है, इसलिए ये हो जाएगा एक दशमलव दो गुणा दस की घात एक, और एक दशमलव दो गुणा दस निश्चित रूप से बारह के ही बराबर होता है। आइए अब दस की ऋणात्मक घात के भी कुछ प्रश्न करते हैं। हमारे पास एक संख्या है शून्य दशमलव शून्य शून्य दो आठ एक, और हम इसको वैज्ञानिक संकेतन यानी कि साइंटिफिक नोटेशन के रूप में लिखना चाहते हैं। अब हम ये देखेंगे कि दशमलव से लेकर दो तक कुल कितने अंक हैं। हम दो को भी गिनेंगे। हम इसको भी गिनते हैं, एक, दो, तीन। हमें दशमलव को तीन स्थान दाईं ओर बढ़ाना है और दशमलव को तीन स्थान दाईं ओर और बढ़ाने के लिए हमें इसकी गुणा दस की घात तीन से करनी होगी। लेकिन अगर आप इसकी गुणा दस की घात तीन से करते हैं तो इसका मान बदल जाएगा, इसलिए आपको इसकी गुणा दस की घात ऋणात्मक तीन से भी करनी पड़ेगी। ऐसा करने से इसका मान नहीं बदलेगा, क्योंकि दस की घात तीन गुणा दस की घात ऋणात्मक तीन एक के बराबर होती है।
यानी कि आप इसको एक से ही गुणा कर रहे हैं, इसलिए इसका मान नहीं बदलेगा। तो ये किसके बराबर होगा? अगर मैं दशमलव को तीन स्थान दाईं ओर और बढ़ा देता हूँ तो यह भाग बराबर होगा दो दशमलव आठ एक के, और यहाँ पर बस दस की घात ऋणात्मक तीन ही बचेगा। हम इसको ऐसे भी कर सकते थे कि दो से लेकर दशमलव तक कुल कितने अंक हैं? एक, दो, तीन। तो यह हो जाएगा दो दशमलव आठ एक गुणा दस की घात ऋणात्मक तीन। तो इसको हमने हल कर लिया है। आइए अब ऐसा ही एक और प्रश्न हल करके देखते हैं। हम एक संख्या लेते हैं शून्य दशमलव शून्य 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 दो सात। इसमें बहुत सारे शून्य हैं। हम इसको वैज्ञानिक संकेतन के रूप में लिखना है। हम दो के पीछे के सभी अंकों को दशमलव तक गिनेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ। इसलिए ये हो जाएगा दो दशमलव सात गुणा दस की घात ऋणात्मक आठ। आइए अब एक और प्रश्न करते हैं। इस बार हम वैज्ञानिक संकेतन के रूप में संख्या लेंगे और उसका संख्यात्मक मान पता करेंगे। हमारे पास है दो दशमलव नौ गुणा दस की घात ऋणात्मक पांच। इस पहले अंक यानी कि दो और सभी शून्य को मिलाकर दशमलव के बाईं ओर कुल पांच अंक होंगे, तो हम दो और नौ लिख देते हैं और अभी चार शून्य और लगाने हैं। तो एक, दो, तीन और चार शून्य और ये दशमलव। ध्यान से देखिए कि दशमलव एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच स्थान पीछे हो गया है। तो ये हो जाता है शून्य दशमलव शून्य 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 दो नौ। हम उत्तर की जांच भी कर सकते हैं। हम आपको वैज्ञानिक संकेतन में वापस लिखकर देते हैं। हम दो से लेकर दशमलव तक के सभी अंकों को गिनेंगे। इसमें दो भी शामिल होगा। ये कुल एक, दो, तीन, चार, पांच अंक हैं, इसलिए ये हो जाएगा दस की घात ऋणात्मक पांच। इसलिए ये होगा दो दशमलव नौ गुणा दस की घात ऋणात्मक पांच। और ये कोई जादू नहीं है, ये एकदम तार्किक यानी कि लॉजिकल है। अगर मुझे इस संख्या को दो दशमलव नौ में बदलना है तो मुझे दशमलव को एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच स्थान बढ़ाना होगा और ऐसा करने के लिए हमको इसकी गुणा दस की घात पांच से करनी होगी। मैं यहां लिख देता हूं, क्योंकि संख्या का मान नहीं बदलना चाहिए, इसलिए इसकी गुणा दस की घात ऋणात्मक पांच से भी करनी होगी।
और ये किसी संख्या की गुणा एक से करने जैसा ही है, क्योंकि 10 की घात पाँच गुणा 10 की घात ऋणात्मक पाँच बराबर होता है एक। तो इस वाले भाग में दशमलव पाँच स्थान दाईं ओर बढ़ जाएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो ये हो जाएगा दो दशमलव पाँच और यहाँ केवल दस की घात ऋणात्मक पाँच ही बचेगा। हम आशा करते हैं कि ये आपके लिए बहुत उपयोगी रहा होगा।